तो आज हम बात करें बारहवीं क्लास के हिंदी विषय को लेकर। हिंदी विषय में देखो sankshepan चार नंबर में आता है। sankshepan इसको दूसरा नाम में इंग्लिश में प्रेसिस भी कहते हैं, दूसरा नाम देखोगे तो संक्षिप्त में इसे उत्तर पुस्तिका में sankshepan को प्रेसिस, हालांकि इंग्लिश भाषा का यूज नहीं करता, केवल sankshepan ही से ही ज़्यादा पूछता है। sankshepan लिखने का जो तरीका होता है, जो नियम होता है, ये नियम पाँच को बताया गया है। वो नियम कौन कौन होता है, लाइन बाय लाइन हम लिखे हुए हैं। पहला देखो, सबसे पहली बात है जो sankshepan देगा ना biharboard में, वो बहुत लंबा शब्द में लिखेगा। हो सकता है सत्तर शब्द, हो सकता है अस्सी, नब्बे, सौ, कितना हो शब्द में लिख सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, बार बार उसे तब तक पढ़ो जब तक हर एक शब्द का अर्थ ना समझ में आ जाए, पहला बात। दूसरा बात कि मूल शब्दों को रेखांकित करें। जब भी sankshepan लिखा जाएगा बहुत बड़ा बड़ा, जैसे यहाँ देखो हम लिखे हुए हैं, ये जो sankshepan देख रहे हैं बहुत बड़ा है, लंबा प्रोसेस में लगभग ये बहत्तर शब्द के आसपास है। इसी sankshepan को क्या करना है, संक्षिप्त में परोस देना है, सामने एग्जामिनर के सामने कर देना है। ये नंबर आएगा पाँच, चार नंबर में आता है, चार नंबर में, चार नंबर में आएगा, ये हार्ड नहीं होता है। इसी sankshepan को लिखने का तरीका बता, बताया जाएगा। देखो पहला नियम, बार बार पढ़ें जब तक सब शब्दों का अर्थ ना समझ में आए, समझ में आ जाए। दूसरा लिखा है कि मूल शब्दों का रेखांकित करें। जब पढ़ोगे ना, जब बड़का बड़का शब्द पढ़ोगे तो उसमें देखना एक बात कि जो मूल शब्द होता है उसे रेखांकित ऐसे करते रहना, वो मूल शब्द रेखांकित करना उचित होता है, जरूरी होता है। जब तक sankshepan में वो शब्द नहीं दिखेगा तब तक नंबर नहीं मिल सकता है। दूसरा कि शब्दों को क्रमबद्ध तरीकों से करें, मतलब सजा कर मन में सजा ले कि कौन कौन शब्द हमें sankshepan में लिखना होगा। तीसरा कि अपनी ओर से कोई भी शब्द अपने मन से अनावश्यक, जो जरूरी नहीं है वो शब्द अपने मन से लबर लबर देने की आवश्यकता नहीं है। पांचवा नियम है कि कहावत, कहावत जो होता है, मुहावरा होता है, लोक लोकतांत्रिक या फिर ऐसे कह सकते हो कि मुहावरा जो होता है ना, मुहावरा, ये सब आदि को हटा देना, मतलब इन सबको sankshepan करते समय इन तीनों चीज़ों को लिखने की जरूरत नहीं पड़ता है। और उचित लास्ट में क्या करना है, शीर्षक लिख देना है। तो ये रूल होता है। तो अगर इतना रूल आपको नहीं समझ में आ रहा है तो ट्रिक से समझ लीजिए। तीन गो शब्द आप यूज करोगे। सबसे पहले पाठ जब पढ़ोगे, sankshepan पढ़ोगे, दो तीन बार, दो से तीन बार पढ़ते रहो। पढ़ने के बाद एगो पाठ, उसमें से एगो पाठ अपने मन से उचित शीर्षक निकालना होगा कि पूरा प्रोसेस पढ़ोगे तो उसके हिसाब से पाठ के नाम हम क्या दें, तो अपने हिसाब से पाठ के नाम देना पड़ता है। वो उचित होनी चाहिए कि वो लगनी चाहिए कि हाँ इस शब्द को पढ़ने से हमें उचित शीर्षक के नाम यही होनी चाहिए, लिखनी चाहिए। उसके बाद मूल शब्द कितना होगा सब गिन लेना, गिन लेना एक दो तीन चार पाँच कितना शब्द है, का की के में से सब जोड़ा जाता है। मूल शब्द कितना ये लिखना पड़ता है। और लास्ट में sankshepan का जो शब्द होता है कितना में आप आंसर लिख रहे हो ये लिखना पड़ता है। तो ये हुआ नियम, प्रोसेस लिखने का तरीका। अब हम एक बार लिख कर दिखाते हैं। देखो ये पहला नंबर क्वेश्चन मान लेना, ये क्वेश्चन नंबर हो गया एक। पहला क्वेश्चन है, देखो क्या लिखा है, धरती का कायाकल्प। कायाकल्प मतलब शरीर को काया बोलते हैं। कायाकल्प यही देहात का सबसे बड़ी क्या है समस्या है। देहात का समस्या बोला है, ऐसे ऐसे अंडरलाइन कर लेना क्वेश्चन पेपर में।
आज धरती रूठ गई है, किसान धरती में मरता है पर धरती से उपज नहीं होता है। बीज के दाने दाने के लिए कहीं कहीं धरती पर पचा जाती है। धरती से अन्न की इच्छा रखते हुए गांव के किसानों ने परती जंगल जोत डाले हैं। बंजर तोड़ते तोड़ते किसानों के दल थक गए हैं, लेकिन धरती पर धरती नहीं पसीजी और किसानों की दरिद्रता बढ़ती चली गई है। ये जो पूरा शब्दों के पढ़े हो एक से दो बेर, अगर एक बेर में नहीं बुझाएगा तो दो बेर तीन बार पढ़ते रहो, लेकिन पढ़ो। ये तब तक पढ़ो जब तक सभी शब्दों का अर्थ न समझ में आ जाए, सभी चीज़ों का पता नहीं हो जाए कि किसके बारे में शब्द लिखा है। ये पूरा पढ़ने से क्या पता चला? पूरा पढ़ने से पता हमें ये चला कि ये धरती की समस्या के बारे में लिखा गया है। धरती की समस्या सबसे बड़ी देहात का समस्या धरती की समस्या होती है, जिसमें किसान लोग बहुत ज़्यादा दिन रात मेहनत करते हैं, बट उनके लिए अन्न के उपज उनके अनुकूल नहीं हो पाता है। तो कुल मिलाकर इसको उचित शीर्षक के आधार पर क्या आंसर दोगे? <coughs> तो इसको उत्तर यदि लिखोगे तो उत्तर यदि लिखोगे तो सबसे पहले क्या लिखोगे? शीर्षक। शीर्षक। अब ये शीर्षक मतलब पाठ अपने हिसाब से ये पढ़ोगे तो कौन से हम पाठ लिखें, तो लिखने का तरीका बता रहे हैं। सबसे पहले शीर्षक लिख देना धरती की समस्या। ये इक्कीस इक्कीस पाठ पर आधारित है, तो मुझे लगता है धरती की समस्या कह देना उचित है। धरती की समस्या, धरती की समस्या। अगर मान लो कि आपके मन में आप बाबू नहीं आ रहा है तो सबसे पहले उसके अनुसार मतलब धरती के आसपास कोई भी पाठ के नाम लिख दोगे तो अभी चल जाएगा। धरती की समस्या। उसके बाद संक्षेपण लिखा जाता है, संक्षेपण। और संक्षेपण में क्या किया जाता है? संक्षेपण में कि सभी शब्दों को गिनकर तीन से भाग देते हैं। तीन से भाग देने का मतलब होता है एक तिहाई शब्दों का यूज करते हैं। जितना भी शब्द होता है ये हम गिन लिए हैं, इस लगभग लगभग पूरा शब्द मिलाओगे ना तो बहत्तर को होता है। तो कोई भी संक्षेपण होता है ना तो सबसे पहले एक तिहाई भागों में लिखा जाता है। एक तिहाई का मतलब जितना भी शब्द होगा ना उसमें तीन से भाग दे देना, जितना शब्द आएगा उतना ही हम संक्षेपण में संक्षिप्त करके लिख देते हैं। जैसे अब ये बहत्तर है तो बहत्तर में तीन से भाग दो तो लगभग लगभग चौबीस के आसपास आएगा। तो चौबीस गो शब्दों में इसे लिख देना होगा। इसी में से देखो कोई शब्द छोड़ देना, कोई शब्द लिख देना, छोड़ सकते हो, अपने मन से जोड़ नहीं सकते हो। तो इसी को इतना बड़ा चौड़ा लंबा चौड़ा में लिखा है, जिसको संक्षिप्त में लिख देना संक्षेपण होता है। जब ये चौबीस शब्दों में लिख दोगे तब लिखना होगा मूल शब्द। मूल शब्द ये हेडिंग हम बता रहे हैं। और मूल शब्द में गिन लो कितना है, बहत्तर गो है, तो यहाँ लिख देना बहत्तर। उसके बाद ये तीन गो हेडिंग अभी हुआ। पहली हेडिंग क्या लिखना, शीर्षक, पाठ के नाम, तब संक्षेपण, संक्षिप्त में लिख देना सब। उसके बाद से जो जितने भी शब्द क्वेश्चन में है, मतलब कि संक्षेपण में जितने शब्द हैं उन सभी को जोड़कर यहाँ आगे लिखोगे। उसके नीचे से लिखोगे संक्षेपण का शब्द, संक्षेपण का शब्द। संक्षेपण का शब्द का मतलब होता है इस संक्षेपण के जो हम शब्द लिखे हैं वो कितना है।
तो इस संक्षेपण का शब्द जो चौबीस भाषा, चौबीस को शब्द में लिखे हो तो यहाँ नीचे लिख देना चौबीस। ये हुआ आपका क्लियर उत्तर। इसी को हम संक्षिप्त में देखो यहाँ लिखे हुए हैं। देखो सबसे पहले वो पढ़ोगे, पाठ के नाम अपने मन से लिखोगे, जैसे लिखा शीर्षक धरती की समस्या हो गया। उसके बाद से संक्षेपण चौबीस शब्द में लिखा गया। इतना बड़का बड़का जो पैराग्राफ था उनको संक्षिप्त में बनाना संक्षेपण कहलाता है। तो बड़े बड़े शब्दों को, बड़े बड़े वाक्यों को, अनुच्छेदों को संक्षिप्त में लिख देना संक्षेपण होता है। तो चौबीस को शब्द में लिखा गया है। उसके बाद नीचे देख रहे हो मूल शब्द, मूल शब्द कितना था वो गिने हो बहत्तर को है, तो नीचे लिखा गया बहत्तर। उसके बाद संक्षेपण का शब्द, जो संक्षेपण मतलब इस संक्षेपण वाला शब्द जो लिखे हैं आप, ये कितना है टोटल चौबीस है। तो इस प्रकार संक्षेपण लिखा जाता है। तो संक्षेपण लिखने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है, सबसे पहले उससे पढ़ते रहिए, वो तब तक पढ़िए जब तक आपको समझ में ना आ जाए। जब पढ़ लीजिएगा तो नीचे तब उत्तर लिखिए। उत्तर लिखते समय याद रखना पहले उचित शीर्षक के नाम लिखना पड़ता है, तब संक्षेपण अपने मन से संक्षिप्त कर दो। उस पाठ को पढ़कर कोनो वाक्य छोड़ देना, कोनो उठाना, ऐसे ऐसे लिखकर संक्षिप्त में पूरा परोस देना। और लिखने का तरीका वही होता है कि जो अनावश्यक होता है, जो जिसको आपको ल-, मतलब ऐसे आपको लगता है कि ये वाक्य हमें लिखना उचित नहीं है, तो आप उसे छोड़ भी सकते हो। आ, जो अच्छा है, जिसके बिना वाक्य अ, अधूरा सा माना जाएगा, तो उस वाक्य को आप लिख सकते हो। आ संक्षिप्त में लिखने के बाद से तब लिखना कि मूल शब्द कितना है, बहत्तर गो है। अब गिन लेना, मान लो कि अब पता नहीं हो एक सौ बीस गो भी दे सकता है मूल शब्द, लेकिन गिन कर लिखना। उसके बाद संक्षेपण का शब्द कितना है ये भी गिन कर लिख लेना। तो ये आपका पूरा आंसर होगा, इस चार नंबर का होगा। इस प्रकार कुछ क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर में दिया हुआ है संक्षेपण का, उस संक्षेपण को लिखने का प्रयास करो, प्रैक्टिस करो, चार नंबर के काम बन जाएगा। और हर साल चार नंबर में आता है, चार नंबर माने रखता है, ठीक है।